सब्सक्राइब कीजिए वृष स्पेशल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।
मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 18 अक्टूबर 2020 का दिन वृषभ राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा। अगर आप ये सारी बातें जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा। इस वीडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें। लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं आपके दाम्पत्य जीवन के बारे में। मित्रों, दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ही ज़्यादा बेहतर और शानदार है। मित्रों, आज से पहले अगर आपके दाम्पत्य जीवन में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था तो आज के दिन उस परेशानी को ख़त्म करने का प्रयास आपको करना होगा, क्योंकि आज के दिन इस काम को करने में आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ अवश्य देगा। लेकिन अगर आपके हेल्थ की बात करें तो हेल्थ के दृष्टिकोण से आपका समय आपका साथ नहीं देगा। मित्रों, आज के दिन आपको अपने रहन सहन, अपने खान पान के प्रति सावधानी बरतना होगा, अन्यथा आने वाले समय के दौरान आपके स्वास्थ्य के मामलों में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आज के दिन आपको अपने फिजूल खर्ची पे, अपने फालतू के खर्चों पे ध्यान देना होगा, कंट्रोल करना होगा, क्योंकि आज के दिन अगर आप अपने फिजूल खर्ची पे कंट्रोल नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दौरान धन संपत्ति के मामलों में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। वैसे अगर आपके घर परिवार की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आज से पहले अगर आपके घर परिवार में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था तो आज के दिन उस परेशानी को ख़त्म करने का प्रयास आपको करना होगा। तो इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के अनोखे टोटके, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक के बारे में।
मित्रों, आज आपके लिए भाग्यशाली अंक है नौ यानी कि नाइन। आज आपके लिए भाग्यशाली रंग है क्रीम और सफेद। तो इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के अनोखे टोटके के बारे में। मित्रों, टोटका बहुत ही ज़्यादा सामान्य है। आज के दिन आप स्नान ध्यान करने के बाद कम से कम ग्यारह बार एक मंत्र है, उस मंत्र का जप आपको करना होगा। वो मंत्र है ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्याय नमः। इस मंत्र का जप अगर आप कम से कम ग्यारह बार करते हैं तो आपका आने वाला समय शानदार हो जाएगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।